Hey guys, मेरा नाम है abdul rashid और आप देख रहे हैं the Indian budget gamer. Welcome है आपका Indian pc wars के एपिसोड नंबर एक सौ एक में। Indian pc war एक ऐसी सीरीज है जहां पर आप लोग अपना सेटअप सबमिट करते हैं और हम उसे अपने चैनल पर फीचर करते हैं। अगर आप भी पार्टिसिपेट करने में इंटरेस्टेड हैं तो यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है जहां पर सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, आप उसे जाकर चेक कर सकते हैं। So ladies and gentleman, let the Indian P C wars begin. But before that, this video sponsored by easy P C solution dot in. अगर आप यहाँ पर चीप में pc पार्ट्स खरीदना चाहते हैं जैसे कि प्रोसेसर, मदरबोर्ड या graphics card, या अगर आप pc पेरिफेरल्स लेना चाहते हैं जैसे कि माउस, कीबोर्ड और गेमिंग मॉनिटर, तो easy P C solution dot in को आपको जरूर चेक करना चाहिए। इस वेबसाइट में आपको कैश ऑन डिलीवरी के साथ साथ ई एम आई का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आप में से जो लोग ई एम आई पर pc पार्ट्स खरीदने में इंटरेस्टेड हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वेबसाइट का लिंक दिया हुआ, जाकर चेक कर सकते हैं। शो की शुरुआत करते हैं हमारे पहले कंटेस्टेंट से जिनका नाम है राज चक्रवर्ती, जो कि उन्नीस साल के एक स्टूडेंट हैं। इनके सेटअप के बारे में बात करें तो यार बंदे ने काफी अच्छा और काफी कॉम्पैक्ट सेटअप बिल्ड कर रखा है। पहली चीज जो यहाँ पर आप इनके सेटअप पे नोटिस करते हो ना, वो है इनकी टेबल। मतलब कि बंदा यहाँ पर जो टेबल यूज कर रहा है ना वो काफी ज्यादा छोटी है। छोटी होने के साथ साथ बंदे ने पूरा का पूरा सेटअप जो है वो टेबल टॉप पर रखा हुआ है। उसके बावजूद भी बंदे ने क्लीननेस और केबल मैनेजमेंट पर भी काफी ज्यादा फोकस किया है। अब जाहिर सी बात है पूरा का पूरा सेटअप टेबल टॉप पर रखा हुआ और पावर का जो कनेक्शन है वो बैक साइड पर दिया हुआ है, तो थोड़ा बहुत बैक साइड पर केबल भी जनरेट होता है। हालांकि क्लीननेस के मामले में बंदे ने काफी अच्छा काम किया, आप देख सकते हो केबल मैनेजमेंट को काफी अच्छे से मैनेज किया है। बात आती है अगर हालत इनका कैबिनेट के अंदर की, तो यार कैबिनेट के अंदर इनका पी एस यू श्राउड तो है नहीं, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो आपको केबल मैनेजमेंट देखने को मिलता है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। बहुत सारे यहाँ पर आपको वायर्स देखने को मिल जाते हैं। नाउ बात कर लेते हैं इनके पेरिफेरल्स के बारे में। यहाँ पर यूज कर रहे हैं सैमसंग का बाईस इंच का H D ready monitor, mouse और कीबोर्ड यहाँ पर रापू का कॉम्बो, स्पीकर यहाँ पर फ्रंटेक के ये यूज कर रहे हैं। वही बात करें अगर इनके pc स्पेक्स के बारे में तो यूज कर रहे हैं amd का Ryzen five sixteen hundred, आठ जीबी की रैम और graphics card यहाँ पे G T X sixteen fifty super ये यूज कर रहे हैं। तो एट the end अगर बात करें सीपीयू परफॉर्मेंस की तो यार Ryzen five sixteen hundred इनको काफी अच्छा सीपीयू परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देता है। और वही बात आती है अगर गेमिंग परफॉर्मेंस की तो यार सिक्सटीन फिफ्टी सुपर इनको टेन एटी पी लेवल की बेहतरीन गेमिंग करवा देता है। एट the end अगर बात आती है मेरे सजेशन की तो यहाँ पर मैं केवल इनको यही सजेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप यहाँ पर अपने मॉनिटर को अपग्रेड कर सकते हो तो आपको जरूर करना चाहिए। बाकी यहाँ पर आपको स्पेक्स से रिलेटेड कोई खास इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है। Thank you Raj participate करने के लिए। सेकंड कंटेस्टेंट के बारे में बात करें, इनका नाम है अजय के एस, जो कि बीस साल के एक स्टूडेंट है। इनके सेटअप के बारे में बात करें तो बंदे ने यहाँ पर काफी अच्छा सेटअप बिल्ड कर रखा हुआ है। पहली चीज जो यहाँ पर आप इनके सेटअप में नोटिस करते हो ना वो है इनकी टेबल। मतलब कि यहाँ पर ये एक्चुअल pc वाली टेबल यूज नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर ये स्कूल वाली जो डेस्क होती है यहाँ पर बच्चे कॉपी किताब रख कर पढ़ते हैं, वो यहाँ पर ये बिल्कुल सिमिलर स्टाइल की टेबल ये यूज कर रहे हैं जो कि काफी पहले यूज किया जाता था। बात करें ओवरऑल लुक की तो आप देख सकते हो यहाँ पर जिनको लुक मिलता है वो काफी रफ लुक मिलता है। अब केबल मैनेजमेंट तो दूर की बात, इनको खुद का pc हाइड करने के लिए भी ज्यादा स्पेस देखने को नहीं मिलता। That is why यहाँ पर इन्होंने कैबिनेट ना वो राइट साइड पर रखा हुआ है और आपको चारों तरफ वायर्स देखने को मिल जाते हैं। अब बात आती है अगर टेबल टॉप की तो आप देख सकते हो बंदे ने टेबल टॉप पर काफी अच्छा काम किया है।
सेटअप के अगल बगल भले ही आपको कैसा लुक मिलता है उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बंदे ने टेबल टॉप पर फिलहाल जो काम किया ना वो काफी अच्छा लग रहा है। और वही अगर बात आती है हालत इनके कैबिनेट के अंदर की, तो यार कैबिनेट के अंदर भी इन्होंने बस एवरेज काम किया है। आप देख सकते हो यहाँ पर जो है कैबिनेट यूज कर रहा है वो काफी budget सेगमेंट वाला है, जहाँ पर इनको पी एस यू श्राउड भी नहीं मिलता, बट स्टिल जैसा भी इन्होंने काम किया ना वो ठीक ठाक लग रहा है। ना बात कर लेते हैं इनके पेरिफेरल्स के बारे में। यहाँ पर यूज कर रहे हैं एच पी का twenty one point five inch का फुल एच डी मॉनिटर, माउस यहाँ पर क्वांटम का है, कीबोर्ड यहाँ पर रेड गियर का, स्पीकर यहाँ पर यूज नहीं कर रहे हैं। वही बात करें अगर इनके pc स्पेक्स के बारे में तो यूज कर रहे हैं amd का Ryzen five sixteen hundred, sixteen G B की रैम और graphics card यहाँ पे G T X ten sixty ये यूज कर रहे हैं। तो यार एट दिन अगर बात करें सीपीयू परफॉर्मेंस की तो यार सिक्सटीन हंड्रेड इनको काफी अच्छा सीपीयू परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देता है। और अगर वही बात आती है गेमिंग परफॉर्मेंस की तो यार टेन सिक्सटी आज भी गेमिंग के काफी कैपेबल है। एट the end अगर बात करें मेरे सजेशन की तो यहाँ पर मैं केवल इनको यही सजेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप थोड़ा बहुत क्लीन लुक अचीव कर सकते हो, थोड़ा बहुत केबल मैनेजमेंट पर काम कर सकते हो तो आपको जरूर करना चाहिए। बाकी स्पेक्स से रिलेटेड आपको कोई खास इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है। Thank you Ajay participate करने के लिए। थर्ड कंटेस्टेंट के बारे में बात करें, इनका नाम है अभिनव रॉय, जो कि सोलह साल के एक स्टूडेंट है। इनके सेटअप के बारे में बात करें तो यार बंदे ने काफी ज्यादा धांसू बिल्ड किया हुआ है। पहली चीज जो यहाँ पर आप इनके सेटअप में नोटिस करते हो ना वो है इनकी कलर थीम। बंदे ने यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से अपनी कलर थीम को मैनेज कर रखा है। ओवरऑल तो यहाँ पर आपको ब्लू कलर देखने को मिलता है, लेकिन कहीं कहीं पर आपको रेनबो एक्सेंट भी देखने को मिल जाता है, जो कि इनके कलर थीम को ना काफी ज्यादा स्पाइस अप कर देता है। बात करें ओवरऑल लुक के बारे में तो बंदे ने लुक वाइज काफी ज्यादा अच्छा काम किया है। छोटे से स्पेस पर भी इन्होंने जो लुक अचीव करना वो बहुत ही ज्यादा क्लीन है और बहुत ही ज्यादा मिनिमल भी है। आप देख सकते हो पूरा का पूरा सेटअप टेबल टॉप पर रखा हुआ है, स्टिल आपको फ्रंट से एक भी वायर देखने को नहीं मिलता। यहाँ पर जो बंदे ने क्लीननेस मेंटेन कर रखी ना वो तो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल की है। और वही अगर बात आती है हालत इनके कैबिनेट के अंदर की, तो कैबिनेट के अंदर भी इन्होंने ठीक ठाक काम किया है। आपको यहाँ पर जो केबल मैनेजमेंट देखने को मिलता है ना वो बिल्कुल बस काम चला हुआ है। नाउ बात कर लेते हैं इनके पेरिफेरल्स के बारे में। यहाँ पर यूज कर रहे हैं एल जी का ट्वेंटी फोर इंच का I P S display monitor, mouse और कीबोर्ड यहाँ पर रेड गियर का कॉम्बो स्पीकर यहाँ पर यूज नहीं कर रहे हैं, हेडसेट यहाँ पर रेड गियर का ये यूज कर रहे हैं। वही बात करें अगर इनके pc स्पेक्स के बारे में तो यूज कर रहे हैं amd का Ryzen five thirty six hundred, sixteen G B की रैम और graphics card यहाँ पे G T X sixteen sixty ये यूज कर रहे हैं। तो यार एट दिन अगर बात करें सीपीयू परफॉर्मेंस की तो Ryzen five thirty six hundred इनको काफी अच्छा सीपीयू परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देता है। और अगर वही बात आती है गेमिंग परफॉर्मेंस की तो यार G T X sixteen sixty ना इनको बहुत ही अच्छे लेवल की गेमिंग करवा देता है। एट दिन अगर बात करें मेरे सजेशन की तो यहाँ पर मैं इनको कोई खास सजेशन देना नहीं चाहता। जैसा भी आप यहाँ पर सेटअप यूज कर रहे हैं वो ऑलरेडी स्पेक्स वाइज और लुक वाइज बहुत ही अच्छा है, आपको यहाँ पर कोई खास इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है। Thank you Abhinav participate करने के लिए। फोर्थ कंटेस्टेंट के बारे में बात करेंगे ना राहुल दुहान, जो कि पंद्रह साल के एक स्टूडेंट है। इनके सेटअप के बारे में बात करें तो यार बंदे ने काफी नीट और क्लीन सेटअप बिल्ड किया है। पहली चीज जो यहाँ पर आप इनके सेटअप में नोटिस करते हो ना वो है इनकी कलर थीम। बंदे ने यहाँ पर जो अपने सेटअप के अक्रॉस कलर थीम क्रिएट करने की कोशिश करी है वो है ब्लैक, व्हाइट और ब्लू।
यहाँ पर आपको चारों तरफ ब्लू का एक्सेंट देखने को मिल जाता है। हालांकि माउस और कीबोर्ड में शायद इनकी आर जी बी चेंज नहीं होती है, that is why यहाँ पर आपको ऐसा कलर देखने को मिल रहा है, वरना ओवरऑल यहाँ पर इन्होंने कलर थीम से रिलेटेड जो काम किया वो काफी अच्छा लग रहा है। दूसरी चीज यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जो है टेबल के पीछे कोई भी केबल मैनेजमेंट करने का स्पेस नहीं है, लेकिन बंदे ने इतनी स्मार्ट तरीके से सारे केबल हाइड करे ना, आप अगर टेबल के नीचे झांक कर भी देखते हो आपको ज्यादा वायर्स देखने को नहीं मिलते हैं। बात आती है वही अगर टेबल टॉप की, तो आप देख सकते हो टेबल टॉप पर बंदे ने सिमेट्री क्रिएट करने की काफी कोशिश करी हुई है। लेफ्ट साइड पर अगर बंदा क्यूब रखता है तो राइट साइड पे दो स्पीकर रखता है ताकि सेटअप के अक्रॉस सिमेट्री मेंटेन रहे। और वही अगर बात आती है हालत इनके कैबिनेट के अंदर की, तो यार कैबिनेट के अंदर भी आपको सिमिलर स्टोरी देखने को मिलती है, मतलब कि यहाँ पर जो काम किया वो काफी अच्छा लग रहा है। नाउ बात कर लेते हैं इनके पेरिफेरल्स के बारे में। यहाँ पर यूज कर रहे हैं एल जी का बाईस इंच का full H D monitor, mouse और कीबोर्ड यहाँ पर जेब्रॉनिक्स का कॉम्बो स्पीकर यहाँ पर कॉम्फल के ये यूज कर रहे हैं। वही बात करें अगर इनके pc स्पेक्स के बारे में, तो यूज कर रहे हैं amd का Ryzen five sixteen hundred, आठ जीबी की रैम और graphics card यहाँ पे are x five seventy है यूज कर रहे हैं। तो यार एट the end अगर बात करें सीपीयू परफॉर्मेंस की, तो यार Ryzen five sixteen hundred इनको काफी अच्छा सीपीयू परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देता है। और वही अगर बात आती है गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो यार are x five seventy इनको ठीक ठाक लेवल की गेमिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देता है। एट the end अगर बात करें मेरे सजेशन की, तो यहाँ पर मैं इनको कोई खास सजेशन देना नहीं चाहता। लुक वाइज और स्पेक्स वाइज इनका pc ऑलरेडी काफी अच्छा है, इनको कोई खास इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है। Thank you Rahul participate करने के लिए। फिफ्थ और लास्ट कंटेस्टेंट के बारे में बात करें, इनके नाम है फैजान खान, जो कि पंद्रह साल के एक स्टूडेंट हैं। इनके सेटअप के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो उन्होंने सेटअप बिल्ड किया है ना, वो गेमिंग लैपटॉप पे बेस्ड है। पहली चीज जो यहाँ पर आप इनके सेटअप में नोटिस करते हो ना, तो यहाँ पर बंदे ने जो है बिल्कुल प्रॉपर सेटअप गेमिंग वाला बना रखा है, जहाँ पर आपको हेडफोन, एक अच्छी वाली चेयर और एक टेबल स्पेस प्रॉपर देखने को मिल जाता है। लुक वाइज अगर मैं आपको बताऊं तो बंदे ने फ्रंट से बहुत अच्छा काम किया है, सारी चीजें आपको प्रॉपर स्पेस पर देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर उन्होंने क्लीननेस भी काफी अच्छी मेंटेन कर रखी है, आपको कोई भी सामान इधर उधर फैला बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। अब जाहिर सी बात है लैपटॉप बेस्ड सेटअप है तो यहाँ पर आपको ज्यादा वायर्स देखने को नहीं मिलते, लेकिन जितने भी वायर्स लैपटॉप से कनेक्ट किए हैं ना, वो बहुत ही स्मार्टली कनेक्ट किए हैं, मतलब कि आपको फ्रंट से ज्यादा देखने को नहीं मिलते। नाउ बात कर लेते हैं इनके लैपटॉप के स्पेक्स के बारे में, जो कि बेस है Ryzen five thirty five fifty H, eight G B की रैम और graphics card यहाँ पे are x five sixty x इनको देखने को मिल जाता है। तो एट the end अगर बात करें इनके लैपटॉप के परफॉर्मेंस के बारे में, तो यार इनको सीपीयू परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाता है और gaming performance ten eighty P पे ठीक ठाक मिल जाता है। एट the end अगर बात करें मेरे सजेशन की, तो यहाँ पर मैं केवल इनको यही छोटा सा सजेशन देना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ पर एक डेडिकेटेड माउस पैड ले सकते हो तो आपको जरूर लेना चाहिए, ताकि वहाँ पर आपका जो गेमिंग एक्सपीरियंस है ना वो थोड़ा सा और इंप्रूव हो सके। बाकी यहाँ पर आपको कोई खास इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है। Thank you Faizan participate करने के लिए। वेल, तो दोस्तों यही थे हमारे कंटेस्टेंट। आई बटन पर कोई भी पोल नहीं दिया हुआ है क्योंकि यूट्यूब ने पोल का कॉन्सेप्ट हटा दिया है। तो आपका जो फेवरेट कंटेस्टेंट है आप उनका नाम कमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर सकते हैं और जिस भी बंदे को सबसे ज्यादा वोट मिलेंगे वो बंदा विनर होगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को बस जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, क्योंकि हम लोग लाते रहते हैं ऐसे डेली ऑसम कंटेंट। तो अंत तक देखने के लिए thank you.